Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो हम लोग इस बुक से प्रैक्टिस कर रहे हैं यहाँ पर, और इस बुक में जितने भी क्वेश्चंस हैं सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, ठीक है। ये यहाँ पर सॉल्व पेपर है, आप यहाँ पर जैसे देख सकते हैं jpsc, JSSC जितने भी ये सब एग्ज़ाम्स हैं आप यहाँ पर देख लीजिए, पूछे गए क्वेश्चंस इंक्लूडेड है इस बुक में, ठीक है। और ये जो बुक है झारखंड परीक्षा योद्धा है, डीएसपी की पाठशाला है, आप इस बुक को परचेस भी कर सकते हैं। तो चलो क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम लोगों ने ये सब जो आप क्वेश्चंस देख रहे हैं ना, ये कर चुके हैं, तो आप जिस किसी ने भी क्लास को नहीं किया है आप उस क्लास को ज़रूर से कर लीजिएगा, है ना। अब स्टार्ट करते हैं यहाँ से, जहाँ से क्लास एंड हुआ था वहीं से हम लोग स्टार्ट करेंगे इस सेशन को। भौगोलिक सीमाएं, यहाँ से हम लोग आज स्टार्ट करेंगे, ओके। तो भौगोलिक सीमाएं देखेंगे। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, और यहाँ पर ना चैप्टर वाइज है। पहला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित किस राज्य के साथ झारखंड अपनी सीमा को साझा नहीं करता है? क्वेश्चन अच्छे से पढ़िएगा आप लोग। कौन सी आ, मतलब झारखंड अपनी सीमा को साझा नहीं करता है, यहाँ पे स्टेट है नहीं पर ध्यान देना है। पश्चिम बंगाल है, ओडिशा, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। तो राइट आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश से ये सीमा साझा बिल्कुल भी नहीं करता है। झारखंड के पूरब में क्या है? पश्चिम बंगाल है। झारखंड के दक्षिण में ओडिशा है, और ये उत्तर पश्चिम में क्या है आपका उत्तर प्रदेश है, ठीक है। और झारखंड के पश्चिम में है छत्तीसगढ़ और उत्तर में है बिहार। तो यहाँ पे एक्सप्लेनेशन के साथ दिया हुआ है, जैसे देख सकते हैं यहाँ पे व्याख्या है। झारखंड अपनी सीमाएं पांच राज्यों के साथ शेयर करती है, साझा करती है, ठीक है। आपको क्वेश्चन ये पूछे कि झारखंड अपनी सीमाएं कितने राज्यों के साथ साझा करती है, तो आंसर होना चाहिए पांच राज्यों के साथ। तो कौन-कौन से हैं उसको भी हम देख लेते हैं। उत्तर में बिहार है। मैप तो मुझे बनाने नहीं आएगा, बट रफली मैं ऐसे बना दे बनाने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है। इस टाइप से मान लो ये छोड़ो, मान लो ये चतुर्भुजाकार है ना, तो ऐसे है। नॉर्थ में क्या है? बिहार है, यानी कि उत्तर में क्या है? बिहार है, ठीक है। यहाँ पर बिहार आपको देखने को मिलेगा। झारखंड के पूरब में क्या, आ, उत्तर में बिहार, दक्षिण में ओडिशा है, तो दक्षिण में ओडिशा देखने को मिलेगा। पूरब में पश्चिम बंगाल, यहाँ पर वेस्ट बंगाल आपको देखने को मिलेगा। और पश्चिम में उत्तर प्रदेश, यानी कि ये उत्तर पश्चिम में होगा, यहाँ पर यूपी देखने को मिलेगा। और उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़, यहाँ पर आपको छत्तीसगढ़ देखने को मिलेगा। तो इन पांच राज्यों के साथ झारखंड अपनी सीमा साझा करता है, ओके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड है यहाँ का, झारखंड अपने राज्य की सीमा कितने राज्यों के साथ साझा करता है? देखो क्वेश्चन आ गया, तो पांच राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। कौन कौन से? बिहार, पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल, ओडिशा, छत्तीसगढ़ एंड यूपी। ठीक है, पांच राज्य हैं, ये टिप पर होने चाहिए आपके। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, झारखंड की सीमा को कितने राज्य स्पर्श करते हैं? तो कितने राज्य हैं जो झारखंड की सीमा को स्पर्श करते हैं? तो पांच राज्य होंगे। देखो सेम क्वेश्चन आएगा, मैं यहाँ पर आपको नहीं बोलूँगी कि इस एग्जाम में आया है, यहाँ पर इस एग्जाम में आया है, बार बार बोलने का कोई मतलब नहीं होगा, आप देख सकते हैं। ठीक है, ये एस I P T में 2017 में ये क्वेश्चन पूछा था और सेम क्वेश्चन को यहाँ पर देख सकते हैं मेंस वाले एग्जाम में 2016 में ये पूछा गया है। क्वेश्चन सेम रहेगा, बस लैंग्वेज थोड़ा सा अलग रहेगा। नेक्स्ट है फोर नंबर क्वेश्चन, कितने राज्य कितने राज्य झारखंड की सीमा में हैं? वही क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा डिफरेंट है लैंग्वेज में। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला जो प्रश्न है हमारा, झारखंड के साथ कितने राज्यों की सीमाएं लगती है? देखो ये सारे क्वेश्चन सेम हैं और यहाँ पर हम लोग का बार बार आ रहा है, इस इसमें हम ही लोग का बेनिफिट होने वाला है। ठीक है, हम ही लोग का मल्टीपल टाइम रिवीजन होगा तो ये माइंड में सेट रहेगा। राइट आंसर होगा पाँच। कौन कौन से? बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश, ये पांच राज्य हैं। नेक्स्ट है, झारखंड के पूरब में कौन सा राज्य है? देखो क्वेश्चन अगर पूछा कि झारखंड के पूरब में कौन सा राज्य है तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि पश्चिम में कौन सा है, उत्तर में कौन सा है, दक्षिण में कौन सा है। तो सबको आपको ना रिलेट करते हुए चलना है। स्ट्रीमिंग में ये क्लास चल रहा है, आप सात बजे आए हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं। लाइव चैट का भी जो ऑप्शन आ रहा है ना, वहाँ से आप आंसर को कमेंट कर करोगे तो आपके लिए वो अच्छा रहेगा, है ना। तो पूरब में पूछा है, पूरब में पश्चिम बंगाल है, ठीक है। और ये जो आप बिहार देख रहे हैं ये उत्तर में है, छत्तीसगढ़ पश्चिम में है, ओडिशा दक्षिण में है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन सी। तो यहाँ पर एक्सप्लेनेशन है, झारखंड के पूरब में क्या है? पश्चिम बंगाल राज्य है। पश्चिम बंगाल की सीमा से लगने वाले झारखंड के जिलों की संख्या देखो दस है। दस जिले ऐसे हैं जो पश्चिम बंगाल से लगते हैं। कौन कौन से हैं उनको भी देख लेते हैं। ये जिले हैं साहेबगंज, पाकुड़, दुमका, धनबाद, बोकारो, रांची, रामगढ़, जामताड़ा, सरायकेला, खरसावां और पूर्वी सिंहभूम। ये दस जिले जो हैं किससे लगते हैं? तो ये पश्चिम बंगाल के साथ इनकी सीमा लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर, झारखंड के पूरब में कौन सा राज्य स्थित है? देखो सेम क्वेश्चन है, झारखंड के पूरब में पूछा है तो ये पश्चिम बंगाल है पूरब में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के पूरब में पश्चिम बंगाल राज्य स्थित है, ओके।
क्वेश्चन नंबर एट है, झारखंड के पूरब में कौन सा राज्य है? सेम क्वेश्चन देखो एस I P T में यहाँ पूछा है और इससे पहले ये दो एग्जाम्स में पूछा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, है ना। और ये वाला जो एग्ज़ाम है एस आई मेंस 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो राइट आंसर होगा पूरब में है कौन सा राज्य है, तो ये पश्चिम बंगाल है। कौन सा राज्य झारखंड के दक्षिण में है? देखो मैं बोली थी ना ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बिहार है, उत्तर प्रदेश है, पश्चिम बंगाल है और ओडिशा है। तो दक्षिण में कौन सा राज्य है? तो ये ओडिशा राज्य है, ठीक है। मैं और एक बार बोल रही हूँ, बिहार जो है ये उत्तर में है, उत्तर प्रदेश उत्तर पश्चिम या फिर पश्चिम रहेगा तो ये भी हो जाएगा। पश्चिम बंगाल पूरब में है, ओडिशा दक्षिण में है। एक्सप्लेनेशन यहाँ पर वही है, फिर भी देख लेते हैं। ओडिशा राज्य है दक्षिण में। ओडिशा की सीमा को स्पर्श करने वाले झारखंड के चार जिले हैं। देखो चार जिले हैं, ये जिले हैं पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, पश्चिमी सिंहभूम और सिमडेगा। तो यहाँ पर देखो ये जो चार जिले हैं ना, आप कैसे याद रखेंगे। पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और पश्चिमी सिंहभूम, ये जो तीन जो जिले हैं ना, ये कौन से प्रमंडल में आते हैं? तो ये कोल्हान प्रमंडल में आते हैं, ठीक है। कोल्हान प्रमंडल के अंडर में ये तीन जिले आते हैं। उसके बाद जो दक्षिणी छोटा नागपुर है उसका एक जिला है सिमडेगा, ये जिला आता है। इसको आप लोग याद कर लिए। कोल्हान प्रमंडल में टोटल तीन जिले आते हैं, तीनों जिले हो जाएंगे। उसके बाद दक्षिणी छोटा नागपुर का एक जिला वो कौन सा है? तो सिमडेगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए दस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य अपनी सीमा झारखंड की दक्षिणी सीमाओं के साथ साझा करता है? क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना है, समझते हुए पढ़ना है। तो कौन सा राज्य अपनी सीमा झारखंड की दक्षिणी सीमाओं के साथ साझा करता है? तो आंसर होगा यहाँ पर ओडिशा, ठीक है। झारखंड के दक्षिणी दक्षिण में कौन सा स्टेट है? तो ये ओडिशा है। और एस I P T 2017 का ये क्वेश्चन है। झारखंड की दक्षिणी सीमा ओडिशा राज्य की सीमा को स्पर्श करती है, सीमा साझा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। झारखंड राज्य झारखंड राज्य अपनी दक्षिणी सीमा, यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर आया है, तो झारखंड राज्य अपनी दक्षिणी सीमा किस राज्य के साथ बांटती है? दक्षिणी सीमा बोला है, तो राइट आंसर होगा ओडिशा, जो है झारखंड के दक्षिण में स्थित है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड के दक्षिण में कौन सा राज्य स्थित है? देखो सेम वही क्वेश्चन, आपको डायरेक्शन याद हो जाने चाहिए, है ना। इतना बार क्वेश्चन यहाँ पर रिपीट हुआ है तो हम किसी भी क्वेश्चन को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं। पश्चिम बंगाल, ओडिशा, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, जो कि ये ओडिशा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? तो उत्तर में बिहार राज्य स्थित है और बिहार से ही कट करके झारखंड राज्य बना है, ठीक है। 46% भूभाग बिहार का और बिहार के 18 जिलों को अलग करके झारखंड राज्य का गठन किया गया है। एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं यहाँ पर। झारखंड के उत्तर में बिहार राज्य स्थित है। बिहार की सीमा को स्पर्श करने वाले झारखंड के जिलों की संख्या कितनी है? तो 10 है। वेस्ट बंगाल को भी टच करने वाली जो जिलों की संख्या थी वो कितनी थी? 10 थी, ठीक है। और ओडिशा को ओडिशा के साथ कितने जिले जिलों की सीमा स्पर्श हो रही थी? तो 4 जिलों की। 3 तो कोल्हान प्रमंडल के तीनों जिले जो हैं, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और एक सिमडेगा। और तो यहाँ पर देख लेते हैं 10 जिले कौन-कौन से हैं। गढ़वा है और गढ़वा एकमात्र ऐसा जिला है जो यूपी से भी ये बाउंड्री शेयर करता है, ठीक है। गढ़वा है, पलामू, चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा, साहेबगंज। ये 10 जिले जो हैं किससे बाउंड्री शेयर करता है? तो बिहार राज्य से अपनी सीमा स्पर्श करता है और 10 जिले हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? उत्तर में बोला है नॉर्थ में, तो वो कौन सा राज्य होगा? वो बिहार राज्य है। क्वेश्चन नंबर 15 है यहाँ पर, झारखंड के उत्तर में कौन सा राज्य स्थित है? आप लोग ना कमेंट करते चलो, है ना। देख रहे हैं तो आप कमेंट करो, और अगर आप बाद में देख रहे हैं ना, ये स्ट्रीमिंग में देख रहे हैं तो कमेंट करो, बाद में देख रहे हैं तो आप मेरे से पहले आंसर करो। और ये सब तो jharkhand ka samanya parichay से है, बहुत इजी है, है ना। ये सब हर किसी को आने चाहिए। आप जे, आप JSSC, JPSC या फिर अदर एग्ज़ाम्स, टीजीटी, पीजीटी जो एग्ज़ाम्स होता है, forest guard and other exams जिसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो ये सब बेसिक क्वेश्चंस हैं, आपको आने ही चाहिए। ओके, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, जो कि है बिहार, झारखंड के उत्तर में स्थित है। झारखंड, झारखंड उत्तर में देश की सीमाओं से लगा हुआ है, बिहार, ओडिशा, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़। तो ये बिहार की सीमाओं से लगा हुआ है। ओके, 17 नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड के पश्चिम में कौन सा राज्य स्थित है? देखो पश्चिम में बोला गया है, पश्चिम बंगाल तो होगा नहीं क्योंकि ये ईस्ट में है, असम तो नहीं होगा, ये टच ही नहीं करता है। एलिमिनेट करते हुए चलना है आपको, है ना। बिहार कहाँ पर है? तो ये नॉर्थ में है। छत्तीसगढ़ कहाँ पर है? तो हाँ, ये जो है ना वेस्ट में पड़ता है ये वाला state. Option D correct answer होगा।
नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, और देखो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे ना तो आपको पैटर्न का पता लग जाएगा कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और प्रीवियस ईयर तो करके ही जाना जितने भी अभी तक एग्ज़ाम्स हुए हैं, है ना। एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। झारखंड के पश्चिम में छत्तीसगढ़ है और उत्तर प्रदेश राज्य स्थित है। ये दो राज्य जो है ना ये पश्चिम में है। देखो ये जो उत्तर प्रदेश है ना ये आपको उत्तर पश्चिम भी दे, देगा तो सही है, उत्तर प्रदेश आपको करना। उत्तर पश्चिम में कौन सा राज्य आता है तो उत्तर प्रदेश होगा। पश्चिम में कौन सा आता है, अगर छत्तीसगढ़ ना दिया हुआ रहे ऑप्शन में, उत्तर प्रदेश दिया हुआ रहे तो आपका आंसर उत्तर प्रदेश होना है, ठीक है। छत्तीसगढ़ की सीमा झारखंड राज्य के, झारखंड के चार जिले, मतलब झारखंड के चार जिले लगे हैं किससे, छत्तीसगढ़ की सीमा से। ये जिले हैं, देखो कौन कौन से जिले हैं। गढ़वा जिला है, लातेहार है, गुमला और सिमडेगा। ये चार जिले आपको याद होने चाहिए, है ना। गढ़वा है, लातेहार है, गुमला और सिमडेगा है। गढ़वा और लातेहार पलामू प्रमंडल में आता है और गुमला और सिमडेगा ये कौन से प्रमंडल में आते हैं, तो दक्षिणी छोटा नागपुर, इसको ध्यान देना। उत्तर प्रदेश की सीमा को स्पर्श करने वाला झारखंड का एकमात्र जिला जो कि गढ़वा है। मैं अब आपको अभी बताई थी गढ़वा एक ऐसा जिला है जो किससे अपनी सीमा को साझा करता है, तो एकमात्र वो कौन सा है, यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश, है ना। गढ़वा की सीमा उत्तर प्रदेश के साथ साथ बिहार और छत्तीसगढ़ से भी लगी हुई है। तो गढ़वा ऐसा जिला है जिसकी सीमा जो है बिहार से भी, छत्तीसगढ़ से भी और उत्तर प्रदेश से भी लगी हुई है, यानी कि तीन तीन राज्यों के साथ ये सीमा साझा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन नंबर, छत्तीसगढ़ राज्य झारखंड के देश में स्थित है, पश्चिम में है, पूरब में, दक्षिण में, उत्तर में। तो राइट आंसर होगा ये छत्तीसगढ़ जो है ना ये पश्चिम में यानी कि वेस्ट में है। पूरब में कौन है, तो ये पश्चिम बंगाल है, उत्तर में बिहार और दक्षिण में ओडिशा राज्य है। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा राज्य झारखंड का पड़ोसी राज्य नहीं है? मध्य प्रदेश, बिहार, ओडिशा और छत्तीसगढ़। मार्केट सुपरवाइजर 2007 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। आपको अगर ये पता लग जाए कि कौन-कौन से राज्य हैं जिसके साथ झारखंड की सीमा लगती है, तो कौन से राज्य से सीमा नहीं लगती है, ये तो ऑब्वियस हो जाएगा, है ना। तो मध्य प्रदेश से जो है ना ये झार मध्य प्रदेश राज्य से झारखंड की सीमा बिल्कुल भी नहीं लगती है। बिहार से लगती है, छत्तीसगढ़ से लगती है और ओडिशा से भी लगती है।
एक्सप्लेनेशन में क्या है देख लेते हैं। बिहार, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश झारखंड का पड़ोसी राज्य है, जबकि मध्य प्रदेश झारखंड का पड़ोसी राज्य नहीं है। क्वेश्चन को, ऑप्शंस को आप एलिमिनेट करते हुए भी सही आंसर तक पहुंच सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर, झारखंड की स्थिति के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? झारखंड भारत के ब्रह्मपुत्र समतल भूमि पर स्थित है। झारखंड पूर्वी हिमालय क्षेत्र में स्थित है। पश्चिम बंगाल झारखंड के पूर्वी क्षेत्र में स्थित है। छत्तीसगढ़ झारखंड के उत्तर पूरब में स्थित है। उत्तर पूरब में तो नहीं है, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। पश्चिम बंगाल झारखंड के पूर्वी क्षेत्र में स्थित है। एक्सप्लेनेशन जो छोटा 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 एक्सप्लेनेशन है और इम्पॉर्टेंट है, उस चीज़ को हम लोग यहाँ पर रीड करेंगे, है ना, पढ़ेंगे, समझते हुए चलेंगे। झारखंड का धरातल समतल नहीं है, ये तो मतलब धरातल समतल नहीं है, समतल नहीं है, और ना ही यह हिमालय का पर्वतीय प्रदेश है, बल्कि यह प्रायद्वीपीय पठार का पठारी भाग है। छत्तीसगढ़ झारखंड के उत्तर पूर्व में नहीं बल्कि पश्चिम में स्थित है। तो वही चीज़ बोला है, है ना। हम हम लोग को पता लग गया है कि उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, उत्तर पश्चिम में कौन-कौन से राज्य स्थित हैं। तो ये सब क्वेश्चन अब हम बहुत ही इजी वे में कर सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, झारखंड अपने राज्य की सीमा कितने देशों के साथ साझा करती है? तो ये ऐसा क्वेश्चन है जो अगर हड़बड़ी में पढ़ के आ जाए ना, रीड करके हड़बड़ी में सॉल्व करके आ जाए, तो उसका बिल्कुल भी यहाँ पर करेक्ट आंसर नहीं होने वाला है। ठीक है, मान लो यहाँ पर ऑप्शन में फाइव रहता तो आप क्या करते, झारखंड अपने राज्य की सीमा इतना देख के बच्चा मतलब स्टूडेंट जो है वो ऑप्शन जिसमें भी फाइव है उसको टिक करके आ जाते, बट ऐसा नहीं है, हमें क्वेश्चन को आराम से पढ़ना है, ध्यान से पढ़ना है, ठीक है, कंसंट्रेशन के साथ रीड करना है, उसके बाद आंसर करना है। तो यहाँ पर देशों की बात की गई है, झारखंड अपने सीमा अपने जो सॉरी झारखंड अपने राज्य की सीमा को कितने देशों के साथ साझा करती है? तो राइट आंसर होगा जीरो। इंटरनेशनल बाउंड्री शेयर नहीं करता है झारखंड। ओके, यहाँ पर देखो वही चीज़ है, झारखंड अपने राज्य की सीमा किसी भी देश के साथ साझा बिल्कुल भी नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, झारखंड का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? तो देखो पश्चिमी जिला यहाँ पर पूछा है, तो पश्चिमी जिला जो है ना ये गढ़वा है। इससे पहले भी हम मैं मतलब क्लास कराई थी जिसमें ये पीडीएफ से नहीं कराई थी, मैं खुद से पीडीएफ बनाई थी, उसमें मैप के थ्रू भी आपको समझाई थी, तो उस क्लास को भी लगा सकते हैं। बट हम लोग यहाँ पर पीडीएफ इसी बुक से करेंगे, है ना। ये जो बुक है ये बहुत ही अच्छा बुक है, आप परचेस कर सकते हैं इस बुक को, डीएसपी की पाठशाला। इनका यूट्यूब चैनल भी है, तो आप वहाँ से भी विजिट कर सकते हैं।
सब झारखंड का सबसे पश्चिमी जिला, पश्चिमी जिला यहाँ पर पूछा है तो गढ़वा होगा। पश्चिमी पूछा है तो हो सकता है कि उत्तरी पूछ दे, पूर्वी पूछ दे, दक्षिणी पूछ दे, तो सबको हम लोग देखेंगे। एक्सप्लेनेशन में दिया हुआ है यहाँ पर देखिए, झारखंड का सबसे उत्तरी जिला साहेबगंज है, ठीक है, और साहेबगंज से गंगा नदी प्रवाहित होती है यहाँ से। सबसे दक्षिणी जिला जो है पश्चिमी सिंहभूम में, 24 जिलों में से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? ये पश्चिमी सिंहभूम में कोल्हान प्रमंडल के अंडर में आता है। और कोल्हान प्रमंडल का मुख्यालय कहाँ पर है? तो चाईबासा है, ठीक है, और वो चाईबासा भी पश्चिमी सिंहभूम में ही आता है। सबसे पूर्वी जिला जो है ये पाकुड़ है और सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? गढ़वा। गढ़वा के बारे में मैं आपको बताया कि ये यूपी से इसकी बाउंड्री टच होती है। नेक्स्ट क्वेश्चंस को देखते हैं। 23 है यहाँ पर, और यहाँ पर ना मतलब टॉपिक वाइज है, है ना। निम्नलिखित में से किन दो राज्यों के साथ झारखंड अपनी पश्चिमी सीमाओं को साझा करता है? पश्चिमी सीमा को कौन दो से राज्य जो हैं इसके साथ झारखंड अपनी सीमाओं को साझा करता है? तो ओडिशा और पश्चिमी बंग, पश्चिम बंगाल, ये कहाँ है? ओडिशा कहाँ पर है? ये तो साउथ में पड़ेगा, है ना। ओडिशा कहाँ पड़ेगा? ये साउथ में पड़ेगा और ये ईस्ट में पड़ेगा, तो ये ऑप्शन एलिमिनेट होता है। छत्तीसगढ़ कहाँ पर पड़ेगा? ये हाँ वेस्ट में तो है, लेकिन ये ओडिशा जो है ये कहाँ पर है? ये साउथ में है, तो ये ऑप्शन भी एलिमिनेट होता है। अब उत्तर प्रदेश कहाँ पर है? ये नॉर्थ, नॉर्थ वेस्ट में है, तो ये तो होगा, ठीक है। और छत्तीसगढ़ भी कहाँ पर है? ये वेस्ट में है, यानी कि ये दो हो सकते हैं, होंगे, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। उत्तर प्रदेश देखो ये कहाँ पर है? ये वैसे मान के चलो यहाँ पर वेस्ट में है, ठीक है, पश्चिम में है, लेकिन ये जो पश्चिम बंगाल है ये कहाँ पर है? ये पूरब में है, तो ऑप्शन डी भी नहीं होगा, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। एक्सप्लेनेशन यहाँ पर है, झारखंड अपनी पश्चिमी सीमा जो है उत्तर प्रदेश एवं छत्तीसगढ़ के साथ साझा करता है, बिल्कुल। अर्थात झारखंड की पश्चिमी सीमा दो राज्यों के राज्यों उत्तर प्रदेश एवं छत्तीसगढ़ को स्पर्श करता है। झारखंड का पश्चिमी सीमा है, देखो ध्यान देना, झारखंड का पश्चिमी सीमा दो राज्यों के साथ स्पर्श करता है, यूपी और छत्तीसगढ़ है। झारखंड का गढ़वा जिला एकमात्र ऐसा जिला है जो उत्तर प्रदेश को स्पर्श करता है, जबकि गढ़वा, लातेहार, गुमला, सिमडेगा छत्तीसगढ़ की सीमा को स्पर्श करते हैं। देखो यहाँ पे ना अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगा, इस वजह से दो दो बार रिपीट करके दिया हुआ है। इससे पहले भी हमने देखा था कि गढ़वा एक ऐसा जिला है जो उत्तर प्रदेश के साथ सीमा को स्पर्श करता है, और यहाँ पर छत्तीसगढ़ को भी यहाँ बता दिया है कि गढ़वा, लातेहार, ये गढ़वा और लातेहार जो है ये कौन से प्रमंडल में आते हैं? तो पलामू प्रमंडल में। गुमला सिमडेगा जो है ये उत्तरी सॉरी दक्षिणी छोटा नागपुर में आते हैं। तो ये जो जिले हैं, चार जिले हैं, ये छत्तीसगढ़ से बाउंड्री शेयर करते हैं, यानी कि स्पर्श करता है। नेक्स्ट है यहाँ पर प्रमंडल से क्वेश्चंस हैं, प्रशासनिक परिचय प्रमंडल से यहाँ पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं। झारखंड राज्य में कितने प्रमंडल हैं? तो आपको, आप सभी को पता है पांच प्रमंडल हैं। कौन-कौन से प्रमंडल हैं यहाँ पर देखते हैं, एक्सप्लेनेशन में बहुत ही डिटेल से और बहुत ही अच्छे से दिया है। पांच प्रमंडल हैं। उत्तरी छोटा नागपुर है, ठीक है, उत्तरी छोटा नागपुर जिसमें सबसे अधिक जिले हैं, जिसका मुख्यालय हजारीबाग है और ये चावल, झारखंड का चावल अनुसंधान केंद्र भी है और हजारीबाग से बराकर नदी निकलती है। दक्षिणी छोटा नागपुर जो है इसमें पांच प्रमंडल है, जिसका मुख्यालय रांची और रांची राजधानी है। संथाल परगना का मुख्यालय दुमका है और दुमका में एक मेला लगता है, हिजला मेला लगता है, ठीक है, ये संथाल परगना का मुख्यालय है। पलामू का मुख्यालय कहाँ पर है? मेदिनी नगर है। तथा कोल्हान जो कोल्हान प्रमंडल जो है ना, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये चाईबासा में है। मैं इससे पहले भी एक बार इसका जिक्र की थी। राज्य गठन के समय झारखंड में कुल चार प्रमंडल थे। यहाँ से इम्पोर्टेंट पॉइंट बनता है, हर किसी को पता रहता है कि राज्य गठन के समय में अठारह, राज्य गठन के समय में यहाँ पर अठारह जिले थे, उसके बाद छः जिले बने हैं। लेकिन प्रमंडल के बारे में बहुत कम किसी को पता होता है। तो झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था? पंद्रह नवंबर दो हज़ार को। तब प्रमंडल टोटल कितने थे? तो चार प्रमंडल थे। पांचवें प्रमंडल के रूप में कोल्हान प्रमंडल का गठन दो हज़ार तीन में हुआ है, ठीक है। कोल्हान प्रमंडल का गठन कब हुआ है? तो ये दो हज़ार तीन में। और कितना नंबर का प्रमंडल है? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, तो ये पांचवें प्रमंडल लास्ट है, ठीक है। उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल का विभाजन कर किया गया है। देखो उत्तरी छोटा नागपुर तो नहीं होगा, यहाँ पर दक्षिणी छोटा नागपुर को, जो दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल है ना, इसको विभाजन करके कोल्हान प्रमंडल का बनाया गया। कोल्हान प्रमंडल में तीन जिले हैं, एक है ईस्ट सिंहभूम है, दूसरा है वेस्ट सिंहभूम और तीसरा है सरायकेला खरसावां है, ठीक है। सरायकेला खरसावां का एक फेमस नृत्य है जो कि है छऊ नृत्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देख लेते हैं, जिला, जिले से पूछा गया है, जब झारखंड राज्य बना था तब उसमें कितने जिले थे? ये बहुत ही अच्छे मतलब सीक्वेंस में दिया हुआ है। पहले क्या पढ़े हम लोग, कितने राज्यों को स्पर्श करता है, कौन-कौन से जिले स्पर्श होते हैं, ये सब पढ़े। उसके बाद जिलों का प्रमंडल पढ़े। देन हम लोग अभी यहाँ पर जिलों को पढ़ रहे हैं और जो लाइव क्लास हुई थी उसमें और भी बेसिक बेसिक क्वेश्चंस को हमने किया था, ठीक है। तो जब झारखंड बना था तब उसमें कितने ज़िले थे? बारह, चौबीस, अठारह या फिर दस। तो ये उस टाइम जो है ना ये अठारह ज़िले थे। टीजीटी 2009 में ये क्वेश्चन पूछा गया है और एसआई पीटी 2017 में। तो देख सकते हैं एक जो क्वेश्चन है वो कितना बार रिपीट होता है एग्जाम में। यहाँ पर देखिए एक्सप्लेनेशन में झारखंड निर्माण के समय जिलों की संख्या 18 थी तथा वर्तमान में कुल जिलों की संख्या जो है कितना है, ये 24 है। राज्य का गठन के बाद कौन-कौन से जिले बने हैं इसको हम लोग डिटेल में देखते हैं। डेट भी आपको याद करना है, यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। ये जो छः जिले आप देख रहे हैं ये कब बने हैं, तो 15 नवंबर 2000 के बाद। लातेहार जिला यहाँ पर इस साइड में ज़िले हैं और यहाँ पर गठन दिया हुआ है, है ना। तो लातेहार जिला जो है ये 4 अप्रैल 2001 में इसका गठन यानी कि स्थापना हुआ है। जामताड़ा का, जामताड़ा किसके लिए फेमस है बताना मुझे कमेंट करके। तो जामताड़ा का जो स्थापना हुआ था जिला का तो ये 26 अप्रैल 2001। सिमडेगा का कब हुआ था? 30 अप्रैल 2001। सरायकेला खरसावां का 30 अप्रैल 2001। तो आप यहाँ पर ये चार देख रहे हैं, ये जो चार ज़िले हैं ना ये एक ही साल में हुआ था, यानी कि 2001 में ही इन चारों ज़िलों की स्थापना की गई थी। बस आपको डेट डेट थोड़ा सा यहाँ पर याद रखना है। 4 अप्रैल 2001 में लातेहार, 26 अप्रैल 2001 में जामताड़ा और 30 अप्रैल 2001 में ये सिमडेगा और सरायकेला खरसावां। अब हम लोग दो और ज़िलों को देख लेते हैं। खूंटी और रामगढ़ जो है ये 2007 में बनाए गए हैं, स्थापना की गई है 12 सितंबर, सेम डेट है, आप इसको याद कर लेंगे। ओके, चलो फिर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड राज्य के गठन के बाद कितने नए जिलों का गठन किया गया? झारखंड राज्य के गठन के बाद छः नए जिलों का गठन किया गया। कौन-कौन से हैं? लातेहार, जामताड़ा, सिमडेगा, सरायकेला खरसावां। ये कब, ये सब कब किए गए हैं, स्थापना कब हुआ है? तो 2001 में, और खूंटी रामगढ़ का 2000 यहाँ पर 7 में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में कितने ज़िले हैं? अभी हम लोगों को बताना है तो 24 ज़िले हैं। और ये क्वेश्चन देखो कब कब पूछा गया है। Fourth JPSC, forest guard, SI PT 2017, 2015, 2011 में, तो तीन बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। इससे पहले भी हम लोगों ने देखा एक दो क्वेश्चन यही था, बस थोड़ा सा लैंग्वेज में डिफरेंस था। तो हमें बिल्कुल भी मतलब पैनिक नहीं होना है कि क्वेश्चन कैसे आएगा एग्जाम में, कैसे नहीं आएगा। JSSC में कितने एग्जाम, JSSC में कितने क्वेश्चन आने वाले हैं? 40 क्वेश्चंस। किससे? झारखंड जीके से। तो हमें बहुत ही अच्छे से प्रिपरेशन करना है एग्ज़ाम के लिए, है ना।
नेक्स्ट है फोर नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखो, झारखंड राज्य के गठन के बाद चार चार नए जिले बनाए गए हैं। एलिमिनेट करने सीखना होगा हम लोगों को कोई ऑप्शंस को, है ना। राजमहल ये कोई जिला है ही नहीं, राजमहल, घाटशिला ये सब जिला नहीं है, चक्रधरपुर ये सब जिला बिल्कुल भी नहीं है, तो ऑप्शन ए तो एलिमिनेट हो जाता है। मधुपुर, सिमडेगा, सिमडेगा है, बरही, सरायकेला खरसावां है, बरही और मधुपुर नहीं है, तो ऑप्शन बी भी नहीं होगा। धालभूम, रामगढ़ है, खूंटी है, नगर उटारी ये सब नहीं है, ऑप्शन सी भी नहीं होगा। लातेहार, सिमडेगा, जामताड़ा, सरायकेला खरसावां ये जिले जो हैं गठन के बाद चार नए बनाए गए थे, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, झारखंड के 18 जिलों के बाद चार चार नए जिलों का गठन किया गया, वो कौन-कौन से? सेम क्वेश्चन, थोड़ा सा लैंग्वेज इधर उधर, ठीक है, लैंग्वेज में हेरा फेरी हुआ है। लातेहार, सिमडेगा, जामताड़ा, सरायकेला खरसावां, बिल्कुल यही आंसर करेक्ट होगा। और देख रहे ऑप्शन भी सेम है, मतलब जो ऑप्शंस है ना ये सब सेम है, ऑप्शन को भी बस आगे पीछे कर दिया है, सेम है। राजमहल यहाँ पर देखो, ला, जो सॉरी यहाँ पर राजमहल है, लातेहार, घाटशिला, चक्र, सेम ऑप्शन, बस ऑप्शन थर्ड वाला को फर्स्ट कर दिया, फर्स्ट वाला को थर्ड कर दिया, यही सब चल रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, झारखंड राज्य में 2000 में कितने ज़िले थे, यानी कि गठन के टाइम में कितने ज़िले थे, और वर्तमान यानी कि एट प्रेजेंट अभी कितने ज़िले हैं हमें यहाँ पर बताना है। तो उस टाइम में कितने थे, 18 थे, 18 और यहाँ पर 24 का रेशियो बनना है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। ठीक है, जितने भी स्टूडेंट अभी तक देख रहे हैं आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा, आपका यहाँ पर रिवीजन हो रहा है, आप इस चीज़ को ध्यान देना। ठीक है, एक्सप्लेनेशन है यहाँ पर, राज्य गठन के बाद अर्थात 15 नवंबर 2000 को झारखंड में 18 जिले थे, 2001 में 4 जिले बने। कौन-कौन से, देखो ये बुक बहुत ही अच्छा है, एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है और एक बार नहीं दो तीन बार एक्सप्लेन दिए हुए हैं, है ना। लातेहार, जामताड़ा, सिमडेगा तथा सरायकेला खरसावां, इसका जो है 2001 में गठन हुआ और 2007 में दो जिलों का गठन हुआ था, वो कौन-कौन से हैं, एक तो खूंटी है और दूसरा रामगढ़ है। मैं भी यहाँ पर दो तीन बार बोलूँगी ताकि वो आपके माइंड में, आप अगर बार-बार सुनेंगे ना एक चीज़ को तो वो फिट हो जाएगा, है ना। तो ये चार ज़िले हो गए 2007 में, सॉरी 2001 में और किया गया था, और 2007 में खूंटी और रामगढ़ जिलों का गठन किया गया। वर्तमान में झारखंड में जिलों की संख्या कितनी है, तो 24 है। चौबीसवां जिला कौन सा है, तो रामगढ़ जो है ये चौबीसवां जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, झारखंड के कितने जिले लाल गलियारे के अंतर्गत आते हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अठारह। लाल गलियारे कहने का मतलब है कि नक्सलवाद जो क्षेत्र होता है उसके अंतर्गत कितने जिले आते हैं, तो ये अठारह जिले आते हैं। आप कैसे याद रखेंगे? तो आप ये याद कर लेना कि आप किसी भी तरह से याद कर सकते हैं, ठीक है। इससे पहले हमने कवर किया था कि बिहार राज्य के कितने जिलों को अलग करके झारखंड राज्य बनाया गया, तो अठारह जिलों को अलग करके झारखंड राज्य बनाया गया, ठीक है। और दो हज़ार में यानी कि जब झारखंड राज्य का गठन हुआ तब कितने ज़िले थे? तो ये अठारह ज़िले थे। तो देखो बिहार से जब अठारह राज्य को अलग करके बनाया गया झारखंड राज्य अलग से, तो गठन के टाइम तो अठारह राज्य ही होंगे ना। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि कहीं क्वेश्चन पूछते कि बिहार के कितने ज़िलों को अलग करके झारखंड राज्य का गठन किया गया, तो आप सोचते रह जाओ जाओगे, ठीक है। लेकिन आपको इनडायरेक्टली आंसर तो पता है, बट आप कर नहीं पाएंगे, तो इस चीज़ में कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है आपको। बिहार के अठारह राज्य सॉरी अठारह जिलों को अलग करके झारखंड राज्य का गठन हुआ था, ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है इस तरह से। दूसरा ये पूछेगा कि झारखंड गठन के टाइम में कितने ज़िले थे, तो अठारह ज़िले थे। ओके, I think आपका यहाँ पर डाउट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन है, चौबीस जिलों में से अठारह ज़िले लाल गलियारे के अंतर्गत आते हैं, अर्थात अठारह जिलों में नक्सली गतिविधियां विद्यमान है। मैं आपको जैसे बताया कि ये नक्सलवाद क्षेत्र के अंदर में आते हैं, जो लाल गलियारे कहने का मतलब यहाँ पर यही है। वर्तमान में नक्सली गतिविधि गतिविधियां जो है कुछ ही जिलों में विद्यमान है, यानी कि अभी कम होते जा रहा है, है ना। यहाँ इधर देखते हैं, ये जो क्लास है लगभग 45 मिनट तक होगी, तो आप लोग कंप्लीट ज़रूर से करना इस क्लास को। निम्नलिखित में से झारखंड का कौन सा जिला बिहार की सीमा से नहीं मिलता है? झारखंड का जिला वो बताना है, बिहार की सीमा से नहीं लगता है। तो देवघर है, कोडरमा, खूंटी और पश्चिम सिंहभूम है। तो राइट आंसर इसका होगा खूंटी जो है ना ये नहीं लगता है, ये रांची, रांची बीचों बीच में है, रांची के बाद फिर इस साइड में खूंटी आता है। तो खूंटी आपको मतलब देखो मैं एक बात बोल रही हूँ, है ना, यहाँ पे आंसर होगा खूंटी। आपको ना माइंड में मैप याद होना चाहिए, मैप याद रहेगा ना तो आप मतलब कैसा भी क्वेश्चन घुमा के पूछ दे आप तुरंत कर पाएंगे इस टाइप के क्वेश्चंस को, है ना। तो देख लेते हैं यहाँ पर झारखंड के दस जिले बिहार की सीमा को स्पर्श करते हैं। गढ़वा, पलामू, चतरा, हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा एंड साहेबगंज। ये दस जिले को आप अभी क्लास के बाद में पांच बार कहीं पर लिख लेना, या फिर आप क्लास कर रहे हैं या तो फिर कमेंट कर देना यहीं पर मेरे ही चैनल पर, ठीक है। कमेंट कर देंगे तो वो चीज़ आपको माइंड में याद रहेगा लॉन्ग टाइम तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन नंबर, उत्तर से दक्षिण में झारखंड के ज़िलों का सही क्रम क्या है? उत्तर से दक्षिण बताना है, है ना, नॉर्थ टू साउथ हमें बताना है। पाकुड़, दुमका, बोकारो, साहेबगंज। तो साहेबगंज तो किधर है, सबसे उस साइड में बिहार की ओर है, तो ये नहीं होगा। यहाँ पर हमें क्या बोलना है, अच्छा उत्तर से दक्षिण, तो ये तो नॉर्थ में साहेबगंज पड़ता है, हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था अभी, तो ऑप्शन फर्स्ट एलिमिनेट हो जाता है। साहेबगंज ठीक है, दुमका ठीक है, बोकारो, पाकुड़। देखो ये बोकारो पाकुड़ यहाँ रहता, बोकारो यहाँ रहता, तो ये सही हो जाता, बट ये नहीं है। बोकारो फिर साहेबगंज, साहेबगंज बीच में आ गया तो साहेबगंज नहीं होगा, क्योंकि साहेबगंज कहाँ पर है, ये नॉर्थ में पड़ता है, सबसे नॉर्थ में। राइट आंसर होगा इसका साहेबगंज, पाकुड़, दुमका, बोकारो। मैप याद होगा तो आप ऐसे क्वेश्चन तुरंत कर सकते हैं, वो भी सही। यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं एक्साइज इंस्पेक्टर 2012-2015 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। झारखंड के उत्तर से दक्षिण में जिलों का सही अनुक्रम जो है साहेबगंज है, पाकुड़, दुमका, बोकारो है। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन है, झारखंड के जिलों के लिए उत्तर से दक्षिण क्रम में निम्नांकित में से कौन सा सही क्रम है? यहाँ भी वही बोला है कि नॉर्थ टू साउथ में हम लोग को अरेंज करना है सीक्वेंस में, तो राइट आंसर होगा यहाँ पर, देखो यहाँ पर यहाँ पर अलग अलग यहाँ पर ज़िले थे तो यहाँ भी अलग अलग हैं, है ना। तो राइट आंसर होगा चतरा है, लातेहार, गुमला, सिमडेगा, ये वाला जो सीक्वेंस है नॉर्थ टू साउथ है। यहाँ पर अभी अनुमंडल से क्वेश्चंस हैं, सब डिवीज़न से। फर्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में उपखंडों उप उप डिवीज़नों की संख्या क्या है? आपको उपखंड बोले, उप डिवीज़न बोले, कुछ भी बोले, उसका मतलब अनुमंडल होता है, सब डिवीज़न होता है, है ना। उप मतलब क्या, सब होगा, डिवीज़न को तो इंग्लिश में दे ही दिया है। तो झारखंड में उप उपखंडों की संख्या कितनी है? तो ये देखो 2017 का क्वेश्चन है, तो उस टाइम का डेटा हम लोग को अभी नहीं पढ़ना है, रिसेंटली रिसेंट में कितने ये चीज़ पढ़ना है। तो अनुमंडलों की संख्या जो तैंतीस थी उस टाइम में तैंतीस थी, ठीक है, लेकिन अभी वर्तमान वाला डेटा हमें देखना है तो कितना है, फोर्टी फाइव जो है ये अनुमंडल है। नेक्स्ट है सेकंड नंबर, झारखंड राज्य में कितने उपविभाजन हैं? देखो सेम क्वेश्चन है, यहाँ पर उपखंड बोला है, उपविभाजन बोला है, उप डिवीज़न बोला है, कहीं पर लिख लो, इसका मतलब क्या होता है, अनुमंडल होता है। तो 45 जो है ये सब डिवीज़न यानी कि अनुमंडल है, ठीक है, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा।
और देखो राज्य गठन के समय में अनुमंडल कितने थे, तो 33 जो है ये राज्य के गठन के टाइम में थे और अभी 45 है, यानी कि पाँच तीन कितना आठ अनुमंडल और बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो उपभागों के नाम बताएं जिनमें पूर्वी सिंहभूम जिला विभाजित किया गया है। पूर्वी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम जो जिला है जमशेदपुर वाला इलाका, वो जो है ना यहाँ पे दो उपभागों में बटा हुआ है, चाकुलिया और गुरुबंद, धालभूम और घाटशिला। और ऑप्शन से यहाँ पर पोटका और घाट, पोटका पटमदा होगा यहाँ पर, घाटशिला और मूसाबनी। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन बी, धालभूम और घाटशिला। यहाँ पे धालभूम है, है ना, और धालभूम से ही, धालभूम वाले क्षेत्र से ही अंग्रेजों का भी आगमन हुआ था और उस, उस टाइम में धालभूम बोला जाता था, अब ये जमशेदपुर वाला साइड आ जाता है। नेक्स्ट है प्रखंड से, यहाँ पर ब्लॉक से क्वेश्चन पूछा गया। प्रखंड का मतलब क्या होता है यहाँ पर ब्लॉक। झारखंड में कुल कितने प्रखंड हैं, तो वो ये 2017 का है, तो उस टाइम में कितने थे ये तो नहीं पता, बट अभी रिसेंट कितने हैं 264 है, बट यहाँ पर 263 है। झरिया को शायद धनबाद में मिला लिया गया है, है ना, तो यहाँ पर 263 दिखे तो 263 कर देना, 264 दिखे तो, अगर 263 ना रहे तो 264 को राइट कर सकते हैं। झरिया को फिर भी धनबाद में मिला दिया गया है वैसे। सेकंड नंबर है, झारखंड में प्रखंडों की कुल कितनी संख्या है, तो यहाँ पर 263 होगा राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है थर्ड नंबर, झारखंड राज्य को कितने ब्लॉक में विभाजित किया गया है। ब्लॉक का मतलब क्या होता है, इसका मतलब ही प्रखंड होता है। तो आपको आंसर याद है तो अप्रोक्स में भी आप कर सकते हैं। बहुत सारे टीचर्स बोलते हैं कि अप्रोक्स में आप कर सकते हैं, एग्जैक्ट अगर ऑप्शंस में नहीं आया होगा तो ऐसे में आप आसपास के, जैसे कि 263 है तो आसपास में कौन सा है, ये 260 दिख रहा है, तो अप्रोक्स में लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे आप कर सकते हैं आंसर को। नेक्स्ट है, झारखंड में प्रखंडों की कुल संख्या कितनी है। देखो कितना बार ये क्वेश्चन आया हुआ है, तो 263 में तीन चार बार बताई, अप्रोक्स में पूछेगा तो ये 260 आप कर सकते हैं। अब गांवों की संख्या देख लेते हैं कितने हैं गांव, लगभग कितने गांव झारखंड राज्य में मौजूद हैं, तो बत्तीस हज़ार छः सौ पंद्रह, ये उस टाइम का डेटा है, लेकिन रिसेंट, रिसेंट का जो डेटा है ना ये बत्तीस हज़ार छः सौ बीस है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगर देखो अगर बत्तीस हज़ार छः सौ बीस ना रहे, बत्तीस हज़ार छः सौ पंद्रह रहे, पाँच दो गांव आगे पीछे हो जाएगा तो आप उसको भी राइट मान सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बत्तीस हज़ार छः सौ बीस रहेगा तो वो होगा, बत्तीस हज़ार छः सौ पंद्रह रहेगा तो ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में गाँवों की संख्या कितनी है, तो बत्तीस हज़ार छः सौ बीस यहाँ पर सही दे दिया है, ऑप्शन सी राइट आंसर।
नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर, झारखंड में गांवों की कुल संख्या कितनी है? तो बत्तीस हज़ार छः सौ बीस। देखो एक बार आपको पता लग गया ना कि मैं आपको बता दी बत्तीस हज़ार छः सौ बीस जो है ये गांवों की संख्या है। तो नेक्स्ट टाइम जब जब अगर क्वेश्चंस आते हैं तो आपको खुद से करना होता है, है ना। इसमें ना बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं प्रीवियस ईयर के, और एक ही बुक में इतने सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बैंक है, तो इसका कंप्लीट हम लोग यहाँ पर टेस्ट यानी कि प्रैक्टिस करने वाले हैं। अपने फ्रेंड्स में भी ज़रूर से शेयर कर देना इसको, है ना। और अच्छे से पढ़ाई करो, एग्ज़ाम आने में अधिक दिन है नहीं, एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है, जो डेट है उसमें तो होगा ही होगा, हो सकता है, मैं यही बोलूँगी। शेयर कर देना। और इस ये जो बुक है डीएसपी की पाठशाला, ये बुक, इसको हम लोग कंप्लीट यहाँ पर प्रैक्टिस करने वाले हैं। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जब भी वीडियो मैं अपलोड करूँगी आपके पास और नोटिफिकेशन चला जाएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, ठीक है। और तीन बजे एक क्लास होती है थ्री पी एम में, यहाँ पर हम लोग चैप्टर वाइज एम सी क्यूज़ को कर रहे हैं झारखंड जीके के। तो आप तीन बजे भी लाइव आ सकते हैं। तीन बजे वाली जो क्लास है ना ये लाइव होगी, है ना, डेली लाइव होगी। और ये जो सात बजे वाली सेवन पी एम वाली क्लास होगी, इसमें मैं कभी-कभी लाइव भी आकर के आपको बता दूंगी और कभी-कभी हम लोग रिकॉर्डेड भी पढ़ लेंगे, है ना। जो, जो मैं वीडियो डालूंगी सात बजे तो वो स्ट्रीमिंग में चलता रहेगा, आप सात बजे आकर के भी लाइव कमेंट कर सकते हैं। कमेंट, लाइव कमेंट का मतलब ये नहीं कि कुछ भी कमेंट करना है, ठीक है, आंसर आप लाइव कर सकते हैं। ओके, तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में तीन बजे वाली क्लास में कल।